नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pranjali आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, हर घर में आजकल डाइजेशन से रिलेटेड परेशानी बहुत ही ज़्यादा आम हो गई है। आप अपने घर में देखें, आस पड़ोस में देखें, किसी ना किसी को डाइजेशन से रिलेटेड परेशानी देखने को मिल सकती है। चाहे वो खाने का सही से पचना ना हो, गैस बनना हो, पेट में जलन होना हो, पेट का फूलना हो, पेट साफ ना होना हो, ये सारी बहुत ही आम परेशानियाँ हैं पेट से संबंधित। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी होम्योपैथी की तीन ऐसे सिरप्स के बारे में जो आप इनमें से कोई भी अगर आप एक यूज़ करते हैं, आपको पेट से या स्पेशली डाइजेशन संबंधित जितनी भी परेशानियां हैं वो आपके शरीर से हमेशा के लिए समाप्त हो जाएंगी। तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, आप इसको अंत तक ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, अब आप सभी मेरे साथ मेरी वेबसाइट Dr Pranjali dot com पे भी जुड़ सकते हैं, जहां आपको मेरे अपॉइंटमेंट संबंधित सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। आप मेडिसिन परचेज करना चाहते हैं उन सबकी डिटेल्स भी आपको मिलेगी। और अगर आप सभी मेरे साथ मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे जुड़ना चाहते हैं तो उन सभी के लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। मेरे आगे जितने व्लॉग्स आ रहे होंगे उन सब की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी, तो आप सभी एक बार मेरी साइट को विजिट ज़रूर करें दोस्तों। चलिए अब बात करते हैं दोस्तों डाइजेशन रिलेटेड इश्यूज़ के बारे में। दोस्तों, डाइजेशन एक ऐसा एरिया है जो हमारे शरीर का बहुत बड़ा एरिया कवर करता है और उससे हमारे शरीर की बहुत सारी चीज़ें एसोसिएट करती हैं। आप शायद आप लोग नहीं जानते होंगे, हमारे शरीर का लगभग 60 से 70% डिफेंस जो है, हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता हमारे डाइजेस्टिव ट्रैक्ट से ही आती है। तो अगर हमारा डाइजेशन पुअर रहेगा तो हम हर तरफ से अपने शरीर को कमज़ोर महसूस करेंगे। जो डाइजेशन रिलेटेड परेशानी है जिसमें अपच होना, खट्टी डकार, बदहजमी आना, गले में या चेस्ट में आपको जलन सा लगना, पेट का साफ ना होना, पेट फूला फूला लगना, ये समस्याएं बहुत ज़्यादा आम है। उनके पीछे दोस्तों कारण भी बहुत सारे हो सकते हैं। आप शरीर जो भोजन ले रहे हैं वो सही ना हो, या फिर आपका जो रूटीन है वो अच्छा ना हो, आप बहुत ज़्यादा बैठे रहने का काम करते हो, फिजिकल एक्टिविटी बहुत कम हो, सेडेंट्री लाइफस्टाइल हो, या फिर आपको इंटरनल कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स चल रही हो, चाहे वो लीवर डिसफंक्शन हो या फिर आपको आंतों में कोई समस्या हो, आपके कोलेस्ट्रॉल में कोई गड़बड़ी हो। ये बहुत सारा ब्रॉड एरिया है जिसको आप मोटा मोटा बस समझ सकते हैं कि इन कारणों से आपको डाइजेशन रिलेटेड परेशानी हो सकती है। यहाँ हम इस चीज़ को डिटेल में नहीं बात करेंगे, हम डायरेक्ट बात करते हैं उन तीन सिरप्स के बारे में जो मेरे क्लिनिक पे भी बहुत ज़्यादा मोस्ट सेलिंग प्रोडक्ट्स में से है और आए दिन इसके पेशेंट्स मेरे क्लिनिक पे भी आते हैं और मैं ऑनलाइन जो पेशेंट्स हैं उनको भी देती हूँ और उन्हें बहुत ही ज़्यादा ड्रेस्टिक चेंज मिलता है आफ्टर टेकिंग दिस मेडिसिन.
इस दवा को लेने के पश्चात। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं नंबर एक जो मैं बहुत ज़्यादा प्रिस्क्राइब करती हूँ अपने एसिडिटी, अपच, पेट में जलन, फूल, पेट में फूलापन लगना, इन परेशानियों के लिए वो नंबर वन मेडिसिन जो मैं देती हूँ वो दोस्तों nixocid syrup. Nixocid syrup दोस्तों एस बी एल कंपनी की आती है। बहुत ही अच्छा कार्य है इसका। हमें स्पेशली एसिड फॉर्मेशन जो हमारे शरीर में होता है, हमारे स्टमक में जब एसिड ज़्यादा बनने लग जाता है तो वो हमें बार बार पलट पलट के मुंह में आता है, या फिर उसके वजह से हमें थ्रोट में भी परेशानी लगती है, यानी कि गले में भी थोड़ी परेशानी लगती है, सीने में जलन लगती है, खाना खाने के बाद आपको पेट में जलन सी लगती है। तो ये सारी परेशानियां आपकी बहुत ज़्यादा आम हैं। उन परिस्थितियों में आप निक्सोसिड का प्रयोग करें। निक्सोसिड आपको लेनी कैसे है दोस्तों, बस आपको एक चम्मच जो नॉर्मल टीस्पून होता है उससे थोड़ा सा ज़्यादा, या आप मानिए टू एम एल आपको दिन में तीन बार लेना है खाना खाने के पश्चात में। बहुत बार लोग बोलते हैं पहले ले लें कि, बट मैंने जो उसको अपने क्लिनिकल एक्सपीरियंस में देखा है कि आप खाने के बाद जब आप इसका सेवन करते हैं तो जो एसिड होता है वो उसको बहुत अच्छे से मिनिमाइज़ करता है और पेशेंट ज़्यादा अच्छा रिलीफ फील करते हैं इसको बाद में लेने पे। अब बात करते हैं दोस्तों इसकी एमआरपी के लिए कि इसकी एमआरपी क्या है और इसमें कंटेंट क्या पाए जाते हैं उनके पास। दोस्तों जो इसकी सिरप है वो 115 एम एल के बॉटल में आता है और उसकी मात्र एमआरपी होती है 95 रुपीज़ या 100 रुपीज़ के करीब, जो कि बहुत ही ज़्यादा लाइक कॉस्ट इफेक्टिव है और बहुत ज़्यादा वर्थफुल है आपको उसका प्रयोग करना। इसमें जो मेडिसिन्स यूज़ हैं दोस्तों, जो टॉप अच्छी मेडिसिन मानी गई हैं गैस और एसिडिटी के लिए, जैसे कि रुबीनिया है, लाइकोपोडियम है, कार्बोवेज है, नेट्रम फॉस है। ये चार ऐसी मेडिसिन्स हैं जो हम लोग हमेशा उन पेशेंट्स में देते हैं जिनको डाइजेशन रिलेटेड परेशानी होती है या एसिडिटी बहुत ज़्यादा होती है, और ये चारों ही दवाएं इस सिरप में ऐड की गई हैं, जिससे इसकी जो एफिशिएंसी है बहुत अच्छी होती है और ये बहुत ही अच्छा काम करती है। दूसरी सिरप के बारे में हम बात करेंगे दोस्तों, वो है डाइजेस्टर सिरप। शॉबे ब्रांड का आता है दोस्तों। बहुत ही अच्छा सिरप है और दोस्तों सबसे इम्पॉर्टेंटली ये आपके ना सिर्फ खट्टे डकार बदहजमी पे काम करती है, ये आपके अगर पेट पे बहुत ज़्यादा आपको गैस बन रही है, आपको पेट साफ नहीं हो रहा है, आपको कॉन्स्टिपेशन की या कब्जियत की शिकायत है, इन सब परेशानी में भी ये बहुत अच्छा काम करती है। इसका जो एमआरपी है वो मात्र हंड्रेड रुपीज़ होता है, लगभग वन टेन एम एल या वन ट्वेंटी एम एल की बॉटल आती है। इसमें जो कंटेंट यूज़ है दोस्तों, टर्मिनेलिया अर्जुना, जिंजेबर ऑफिसिनेलिस, एसोफर्टिडा और कई ऐसे इंग्रेडिएंट हैं दोस्तों जो हमारे पेट संबंधित सारी परेशानियों के लिए बहुत ज़्यादा लाभप्रद हैं। तो अगर आपको एसिडिटी बदहजमी के साथ साथ अगर कॉन्स्टिपेशन की भी शिकायत रहती है तो उस परिस्थिति में आप डाइजेस्टर का प्रयोग करें, ये आपको बहुत ही अच्छा प्रयोग देगी और बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्ड करेगी।
थर्ड जो मेडिसिन है दोस्तों वो है बैक्सन की, वो है गैस्ट्रो एड सिरप। बहुत ही अच्छा काम करती है दोस्तों वो एसिडिटी के ऊपर, साथ में कॉन्स्टिपेशन इश्यूज़ पे। और अगर आपको पेट में बहुत ज़्यादा लाइक गैस एक्यूमुलेशन लगता हो, पेट बहुत ज़्यादा फूला फूला सा लगता हो, उस परिस्थिति में भी ये सिरप बहुत ही ज़्यादा लाभप्रद है। इसका जो एमआरपी है दोस्तों वो मात्र एक सौ पाँच रुपये है, लगभग एक सौ दस, एक सौ पंद्रह एम एल की जो बॉटल आती है उसके लिए। इसमें जो कंटेंट यूज़ होता है नैट्रम फॉस है दोस्तों, एसिड फॉस पड़ा है, साथ ही साथ इसमें कैप्सिकम यूज़ है जो आ, साथ ही आपको फॉस्फोरस मिल रही है। तो बहुत सारी ऐसी दवाएं हैं जो एसिडिटी और बदहजमी के केस में बहुत अच्छा काम करती हैं, पेट में जलन के केस में बहुत अच्छा काम करती हैं। तो इस परिस्थिति में कि जब आपको एसिडिटी ब्लोटिंग लगे, साथ में गैस बनने की परेशानी लग रही हो, तो आप गैस्ट्रोएट का प्रयोग कर सकते हैं। इनफैक्ट दोस्तों इन तीनों में से आपको जो अवेलेबल मिल रही है किसी होम्योपैथिक शॉप पे, आप बेझिझक जाके इसका प्रयोग कर सकते हैं और ये आपको लिटरली बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्ड करेगी। मेरे बहुत सारे पेशेंट्स इसके साथ अपने को बेनिफिशियल फील कर चुके हैं, तो आप लोग इसको ज़रूर ट्राई करें। आप अपने अप, आ, खुद भी प्रयोग करें और आस पड़ोस में भी अगर कोई किसी को इस चीज़ की समस्या है तो उनको भी रिकमेंड कर सकते हैं ताकि वो भी अपनी इस परेशानी से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकें। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक ज़रूर करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स, फैमिली मेम्बर्स और रिलेटिव्स के साथ। और अभी तक अगर आपने दोस्तों चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए thank you so much, stay safe and healthy दोस्तों।